न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। कर्नाटक में कांग्रेस की सामान्य जीत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को मिल रही हैं 60 के आसपास सीटें, कांग्रेस को मिल रही हैं 130 से ऊपर सीटें, यानी कि BJP के मुकाबले कांग्रेस को डबल सीटें। और ये ना भूलें, भारतीय जनता पार्टी ने साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल इन चुनावों में किया। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने तमाम हदों को पार कर दिया। सबसे बड़ी बात, धर्म के आधार वोट मांग लिया। इस मुद्दे पर उन पर पाबंदी भी लग सकती थी। याद कीजिए, शिवसेना के पूर्व प्रमुख स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे, उन्होंने अपनी तरफ से एक भड़काऊ बयान दिया था, उन पर छह साल की पाबंदी लगा दी गई थी। मैं उसकी तुलना प्रधानमंत्री Narendra Modi से नहीं कर रहा हूं, मगर प्रधानमंत्री ने चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों का एक नहीं बल्कि दो दो बार उल्लंघन किया। दिशा नंबर एक और दिशा नंबर तीन, इन दोनों दिशा निर्देशों का उन्होंने उल्लंघन किया। धर्म के नाम पर वोट मांगा, कहा कि बजरंग बली की जय कहिए और कमल पर मोहर लगाइए या बटन दबाइए। बड़ा प्रश्न यहां पर यह कि क्या यह नफरत की हार है? क्योंकि कांग्रेस ने धर्म के नाम पर प्रदेश की जनता ही नहीं, पूरे देश की जनता को अपना मॉडल पेश किया है। आज की तारीख में दोस्तों यह तस्वीर वायरल हो रही है, पूरे स्क्रीन पर देखिए। एक तस्वीर में जहां Rahul Gandhi हैं, उनके हाथ में गदा है और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi हैं। Rahul Gandhi के नीचे लिखा हुआ है बजरंग बली और प्रधानमंत्री Narendra Modi के नीचे लिखा हुआ है बजरंग दल। प्रधानमंत्री को क्या लगता है, मैं आपको बताता हूं। प्रधानमंत्री को लगता है कि धर्म के नाम पर वो कुछ भी बोल सकते हैं। उन्हें यह पता होना चाहिए कि हर जगह की अपनी संवेदनशीलता होती है, हर जगह की अपनी खासियत होती है। कर्नाटक के कई क्षेत्रों में बजरंग दल, श्री राम सेना, विश्व हिंदू परिषद का खौफ रहा है। अगर हम तटीय कर्नाटक की तरफ जाएं और उस इलाके की बात करें, ये वो इलाका है दोस्तों जो आरएसएस की प्रयोगशाला रहा है, यानी कि वहां पहले से ही श्री राम सेना, बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद की बड़े पैमाने में मौजूदगी है। और एक तरह से भारतीय जनता पार्टी ने कर्नाटक में कदम भी तटीय कर्नाटक से ही रखा था, कोस्टल कर्नाटक से रखा था। प्रधानमंत्री Narendra Modi बजरंग दल की बात करके और उसे बजरंग बली से जोड़कर कहीं ना कहीं यह सोच रहे थे कि उनका यह शगुफा काम आ जाएगा, मगर वो भूल गए कि बजरंग बली और बजरंग दल में जमीन आसमान का फर्क है। बजरंग दल एक ऐसी संस्था है जिसका एक लंबा चौड़ा इतिहास रहा है हिंसा का।
हिंसा का, दंगों में उनका एक लंबा चौड़ा इतिहास रहा है और कर्नाटक में उनकी भूमिका कई जगहों पर बहुत विवादास्पद रही है। श्री राम सेने, कौन भूल सकता है मुथालिक को और उनकी भूमिका को, किस तरह से शहरी इलाकों में वो लोग लोगों को टारगेट करते हैं, जो लोग कैफे में जाते हैं उन्हें टारगेट करते हैं, वैलेंटाइंस डे पर लोगों को टारगेट करते हैं। क्योंकि ये ना भूलें, कर्नाटक सांस्कृतिक मायनों से ही नहीं बल्कि देश की आईटी हब है, आईटी का केंद्र है, सूचना प्रौद्योगिकी का केंद्र है, और उसकी फितरत को बदलने की कोशिश की जा रही थी एक लंबे अरसे से। अब आप कहेंगे लंबे अरसे से क्या मतलब? याद कीजिए, हिजाब विवाद, उसको जन्म यहीं कर्नाटक में दिया गया था, उसे बेवजह मुद्दा बनाया गया था, एक पूरा का पूरा स्पॉन्सर्ड इवेंट। याद कीजिए, युवाओं को बाकायदा पगड़ियां दे दी गई थीं, वहां पर फोर्सेस काम कर रहे थे, ताकतें काम कर रही थीं, युवाओं को पगड़ी दी जाती थी और उसके जरिए मुस्लिम लड़कियों पर निशाना साधा जाता था। यह सब प्रायोजित था, और प्रायोजित इसलिए था कि भाजपा समझती थी कि 40% कमीशन का धब्बा का दाग उसके दामन पर है और उसे छुड़ाने का एक ही जरिया है कि हिंदू और मुसलमानों में बंटवारा पैदा करो, हिंदू मुस्लिम सियासत करो, हिजाब करो। और फिर जैसे ही कांग्रेस के मैनिफेस्टो में बजरंग दल पर पाबंदी की बात आई तो BJP को लगा यह तो मौका है। और मैं आपको बताऊं, इस मौके का फायदा भी भाजपा के छुटभैया नेता उठा सकते थे, यानी कि ईश्वरप्पा बोल सकते थे या जो स्थानीय नेता हैं वो बोल सकते थे। इसकी अगुवाई किसी और ने नहीं बल्कि प्रधानमंत्री ने की। हर रैली में जाकर बजरंग बली की जय, हर रैली में जाकर यह कहना कि बजरंग बली का अपमान हो रहा है, नहीं, जमीन आसमान का फर्क है बजरंग बली और बजरंग दल के बीच में। प्रधानमंत्री ये बात भूल गए और ये इन्होंने दूसरी बार गलती की है। याद कीजिए पश्चिम बंगाल के चुनावों में किस तरह से वो ममता बनर्जी पर निशाना साधते थे, दीदी ओ दीदी करके। वो बात भी पश्चिम बंगाल के भद्रलोक को पसंद नहीं आई और नतीजा आपके सामने है। दो तिहाई से ममता बनर्जी ने जीत दर्ज की थी। उसी तरह से कर्नाटक में जहां मुकाबला अमूमन बहुत करीबी रहता है, वहां पर अगर कांग्रेस को 136, 135 सीटों से ऊपर मिल रहा है तो यह बहुत बड़ी बात है। कर्नाटक की जनता भारतीय जनता पार्टी को एक संदेश दे रही है। संदेश यह दिया जा रहा है कि नफरत पर लगाम लगाइए, जहर पर लगाम लगाइए। और यही नहीं, कर्नाटक की जनता ने कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी, जिसे अपनी बहुत बड़ी ताकत समझती थी, उस पर भी वार किया। कैसे, मैं आपको बताता हूं। क्योंकि यह जनादेश भ्रष्टाचार के खिलाफ भी था। 40% कमीशन सरकार, जिसका चेहरा बोम्मई थे। मगर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने मैदान में उतर कर कहीं ना कहीं उस चीज को अपने ऊपर ले लिया। वो कांग्रेस पर हमला बोल रहे थे, उसे पिचासी फीसदी कमीशन सरकार बताकर। मगर हकीकत यह है दोस्तों कि कर्नाटक की जनता ने जवाब दे दिया। यह ना भूलें, प्रधानमंत्री वो शख्सियत हैं जिन्होंने ना खाऊंगा ना खाने दूंगा नारा दिया था। ये ना भूलें, प्रधानमंत्री वो शख्सियत हैं जिन्होंने नारा दिया था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, मगर उनकी मौजूदगी में कर्नाटक में ये सब हो रहा था। याद कीजिए, भाजपा का वो कार्यकर्ता संतोष पाटिल, उसने आत्महत्या कर ली थी। आरोप लगाया था ईश्वरप्पा पर। ईश्वरप्पा पर कोई कार्रवाई नहीं की गई, उन्हें क्लीन चिट दे दिया गया। स्थानीय व्यापारियों ने भी खत लिखा था प्रधानमंत्री को, मगर प्रधानमंत्री ने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया। मगर बात वहां रुक जाती तो ठीक थी। लिंगायत समुदाय के जो संत थे, एक मठ था, उन्होंने भी इस बात की शिकायत पिछले साल की थी कि भाजपा उनसे 30% कमीशन लेता है। यानी कि भाजपा के कार्यकर्ताओं को नहीं बख्शा गया, व्यापारियों को नहीं बख्शा गया, और धर्म जिसके नाम पर वोट हासिल किए जाते हैं उस धर्म को भी नहीं बख्शा गया। मठों से भी भाजपा की सरकार 30% कमीशन ले रही थी और प्रधानमंत्री Narendra Modi इस मुद्दे पर पूरी तरह से खामोश थे। और ऐसे मौके पर प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ, उनके विरुद्ध जनता के सामने कांग्रेस ने तीन चेहरे पेश किए। Siddaramaiah, जो अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं, Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi वाड्रा। तीनों की बात करेंगे। Siddaramaiah की बात करें दोस्तों तो उन्हें बहुत ही शानदार जीत मिली है और ग्रामीण कर्नाटक में उनकी जो मौजूदगी है ना, उसकी कोई तुलना नहीं की जाती। इस वक्त कर्नाटक में Siddaramaiah सबसे ज्यादा लोकप्रिय नेता हैं और अगर हम राष्ट्रीय नेताओं को भी शामिल करें तो Siddaramaiah का दर्जा Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi और प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी ऊंचा है। राष्ट्रीय मीडिया ने उसकी चर्चा नहीं की, मगर हकीकत यह है दोस्तों कि Siddaramaiah की मौजूदगी ने कांग्रेस को एक ऐसी ताकत दी कि वो अकेले ही उन्हें जीत के रास्ते पर ला सकते थे। अब बात करते हैं Rahul Gandhi की। हम ये ना भूलें कि जब Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी ना, तो उस शाम की तस्वीर को याद कीजिए जब बारिश हो रही थी और Rahul Gandhi अपना भाषण दे रहे थे। यही वो तस्वीर है। यह ऐतिहासिक लम्हा, राजनीतिक तौर पर ऐतिहासिक लम्हा, यह टर्निंग पॉइंट कर्नाटक में आया था।
और कहीं ना कहीं कांग्रेस को लगा कि यहां से कर्नाटक में बाजी धीरे-धीरे Rahul Gandhi पलट रहे हैं। उनकी जो भारत जोड़ो यात्रा थी ना, वो मोहब्बत की दुकान का संदेश दे रही थी। कर्नाटक की जनता के सामने दो मॉडल्स थे। एक तरफ प्रधानमंत्री जो बजरंग बली को बजरंग दल से जोड़ रहे थे, एक हिंसक संगठन से जोड़ रहे थे और बजरंग बली का कहीं ना कहीं अपमान कर रहे थे, मगर दूसरी तरफ Rahul Gandhi जो भारत जोड़ो यात्रा उन्होंने यहीं कर्नाटक से निकाली थी और मोहब्बत के दुकान की बात की थी। तो ये दो मॉडल्स थे और एक मॉडल को कर्नाटक की जनता ने चुना। दिलचस्प बात यह है दोस्तों कि बेंगलुरु जैसा शहर, वो बेंगलुरु जो कि अर्बन है, वो बेंगलुरु जहां भाजपा का प्रचार तंत्र बहुत मजबूत रहता है, उस बेंगलुरु में भी कांग्रेस ने जबरदस्त कामयाबी हासिल की है। कोस्टल कर्नाटका, जैसे मैंने बताया, कोस्टल कर्नाटका ये प्रयोगशाला रहा है आरएसएस का, ये कर्म क्षेत्र रहा है बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद और श्री राम सेने का। यहां पर भी कांग्रेस ने अपनी मौजूदगी दर्ज की। इसका मतलब क्या है? नफरत को करारा तमाचा। कर्नाटक की जनता देख रही थी कि बेवजह विवादों को जन्म दिया जा रहा है। कर्नाटक की जनता ब्लैकमेल भी देख रही थी। दो किस्म के ब्लैकमेल सामने उभर कर आए। पहला ब्लैकमेल, जब JPNadda ने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि कर्नाटक को प्रधानमंत्री का आशीर्वाद मिलता रहे तो BJP को वोट दीजिए। कर्नाटक की जनता ने इसे ब्लैकमेल समझा। और दूसरा ब्लैकमेल जब Amit Shah ने कहा कि अगर कर्नाटक में कांग्रेस सत्ता में आ जाएगी तो दंगे शुरू हो जाएंगे। देश के गृह मंत्री Amit Shah को यह कहते शोभा नहीं देता, मगर उन्होंने ऐसी बात कही। कर्नाटक की जनता ने इसे ब्लैकमेल के तौर पर देखा और इसी मुद्दे पर उसने अपना करारा जवाब दिया। 135 छप्पर फाड़ सीटें। तो एक तरफ प्रधानमंत्री का चेहरा जिसमें वो विघटनकारी बातें कर रहे थे और दूसरी तरफ Rahul Gandhi का चेहरा जो मोहब्बत की दुकान की बात कर रहे थे। तो दो लोगों की तो मैं बात कर चुका हूं, यानी कि Siddaramaiah और Rahul Gandhi. अब बात करते हैं Priyanka Gandhi वाड्रा की। Priyanka Gandhi वाड्रा की जो बात थी, और वो शायद राहुल से भी कहीं ज्यादा ऊंची, जनता से उनका संवाद और किस तरह से राज्य की जनता को वो इंदिरा गांधी की याद दिला रही थी। इंदिरा गांधी जिन्होंने 1978 में चिकमंगलूर से चुनाव लड़ा था। 1978 में इंदिरा गांधी जीती थी और उस वक्त का नारा था, एक शेरनी सौ लंगूर, चिकमंगलूर चिकमंगलूर। Priyanka Gandhi वाड्रा ने इसी इमोशनल कार्ड को खेला और लोगों को इंदिरा अम्मा की याद दिलाई और कहा कि मेरे कंधों पर यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी है अगर आप मेरी तुलना इंदिरा अम्मा से करते हैं।
और बेल्लारी ये वो जगह है जहां पर जनता ने सोनिया गांधी को गले लगाया था। ये दो फैक्टर्स यानी सोनिया गांधी और इंदिरा गांधी, इन दोनों फैक्टर्स को Priyanka Gandhi वाड्रा ने बहुत खूबी से भुनाया। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि Priyanka Gandhi वाड्रा जनता से किस तरह से संपर्क स्थापित कर रही थी, वो पूरी तरह से नदारद था। Rahul Gandhi भी जिस तरह से जनता से संपर्क स्थापित कर रहे थे, Rahul Gandhi कभी किसी बस में चढ़ जाते, लोगों से बात करने लगते, कभी वो किसी डिलीवरी ऐप वाले व्यक्ति के स्कूटर में बैठ जाते या उनके साथ लंच करते, और Priyanka Gandhi वाड्रा मंच पर भाषण दे रही होती, अचानक कोई आवाज लगाता, वो नीचे उतरती, उसकी बात सुनती और वापस आकर उसकी कहानी जनता को सुनाती। अब आप कह सकते हैं कि ये सब नाटक है, ये पहले से फिक्स्ड है, होगा, यकीनन होगा, मगर क्या प्रधानमंत्री ये काम नहीं करते? क्या भाजपा का प्रचार तंत्र काम नहीं करता? आज अगर कांग्रेस ये कर रहा है और वो स्वाभाविक दिखाई दे रहा है और उसका असर पड़ रहा है, तो कांग्रेस ऐसा क्यों ना करे? कम से कम वो नफरत की बात नहीं कर रहे हैं, है ना? और आज इन चुनावों के जरिए कहीं ना कहीं राज्य की जनता ने नफरत को एक करारा तमाचा मारा है। मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले राज्यों में जब कैंपेनिंग होगी तो कम से कम प्रधानमंत्री Narendra Modi नफरती बातों से बाज आएंगे और वो नसीहत देंगे अपने पार्टी के बाकी नेताओं को भी कि नफरत से बाज आइए। नफरत से देश का सिर्फ नुकसान है दोस्तों, और इसके अलावा कुछ नहीं, सिर्फ नुकसान है। लिहाजा उम्मीद की जा सकती है कि कर्नाटक भाजपा के लिए एक सबक होगा और वो कांग्रेस के अंदर एक नई ऊर्जा, एक नई जान भरेगा, ताकि वो अपने अंदरूनी विवादों को, मतभेदों को भुलाकर भाजपा से मुकाबला करे। क्योंकि लोकतंत्र की खूबसूरती यही है जब विपक्ष मजबूत होगा। अगर विपक्ष ही निठल्ला हो, ढीला हो, तो लोकतंत्र के क्या मायने दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूं कि Rahul Gandhi का चेहरा और Priyanka Gandhi का चेहरा और इन दोनों की जोड़ी तमाम राज्यों में इसी तरह से एक्टिव रहेगी और प्रधानमंत्री Narendra Modi के करिश्मे के जवाब के तौर पर, राजनीतिक करिश्मे के जवाब के तौर पर सामने उभर कर आएगी। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।